नमस्कार मैं हूँ शिवांगी आप सबों का स्वागत है बिहारी मीडिया में तो चलिए जानते हैं 15 बड़ी खबरों को विस्तार से बिहार में होने जा रही बंपर बहाली 10,000 से अधिक पदों पर होगी भरती बिहार में सरकारी नौकरी की तैयारी करने वाले युवाव के लिए बड़ी संख्या में प्रदेश में भरती निगलने वाली है बिहार में जल्द 10,000 से अधिक पदों पर ये बहाली होगी बताय जा रहा है कि ये सभी नियुक्तिया अस्थाई होगी सामान्य प्रशासन विभाग की ओर से इसके लिए मंजूरी भी मिल गई है सोमवार यानि 14 अगस्त को दैनिक अखभार हिंदुस्तान ने अपनी एक रपोर्ट में इसकी ज्वानकारी दी सामान्य प्रशासन विभाग की सूत्रों के हवाले से बताया गया कि 10,000 से अधिक पदों पर बहाली होने वाली है सामान्य प्रशासन विभाग की अनुसार पंच्वायती राज विभाग में सबसे अधिक भरती होगी पंचायत सचीब के लिए 332 पदों पर बहाली होनी है राजस्व एवं भूमी सुधार बिभाग में राजस्व कर्विचारी के लिए 335 पद स्वास्त बिभाग में सहायक प्रधाना ध्यापक के लिए 1318 पद एवं विशेसक चिकिस्सक के लिए अन्य 6 पद श्रम विभाग में श्रम प्रवर्तन पदादिकारी के लिए 33 पदों पर भरती होनी है बीजेपी नेताओ पर लाठी चार्ज मामले में पटना डियेम वो एससपी की बढ़ी मुश्किले ओम बिर्ला ने दिल्ली तलब किया बीजेपी नेताओ और कारेकरताओ पर बिहार की राजधानी पटना में हुए लाठी चार्ज मामले को ले कर स्पीकर ओम बिर्ला ने गंभीरता से लिया है ओम बिर्ला ने पटना के डियेम और एससपी को दिल्ली तलब किया है स्पीकर सचीवाले की ओर से बताया गया है कि पटना के डियम और स्पी को तीस अगर्स को पेश होने के लिए कहा गया है गौरतलब है कि 13 जुलाई को बीजेपी के द्वारा बिहार बिधान सभा मार्च निकाला गया था जिसमें भाजपा के सांसद जनार्धन सिंग सिग्रिवाल लाठी चार्ज के दौरान गायल हो गये थे भाजपा सांसद जनार्धन सिंग सिग्रिवाल ने आरोफ लगाते हुए कहा कि बिहार सरकार ने जान बुझ कर लाठी चार्ज करवाया ये जानती हुए भी कि मैं एक सांसद हूँ और मेरी हत्या करने की साजिश डाली थी परिशा देने के बाद भी पुलिस कर्मियों ने बीजेपी सांसद को बुरी तरह पीटा था जनार्दन सिंग सिग्रेवाल ने पुरे मामले के शिकायत लोगसभाध्यक्ष victory से की थी और कहा था कि उनकी हत्या कि साजिश की गई थी बिहार के 11 जिलो में आज होगी भारी बारिश मौसम विभाग का ओरेंजल अर्ट बिहार के 11 जिलों में आज भारी बारिश के चिताबनी जारी की गई है, मौसम बिभाग की ओर से किशन गंज और पश्चमी चमपारन में अती भारी बारिश का ओरेंजलर जारी किया गया है वहीं पटना सहीत राज्जी के अधिकतर हिस्से में कल गर्मी से बिहाल रहे, अगले दो दिनों तक उत्तर बिहार की ओर मांसून की सक्रियता रहेगी राज्जे में अभी भी 32 प्रतिशत बारिश की कमी बनी हुई है मौसम भी भाग की ओर से बताया गया है कि आज को मधिबनी, सुपाल, अररिया, किशन गंज, पूर्णिया, मधिपूरा, पशिम, चमपारन, जिले में भारी वर्षव, अधिकांज, जिलों में वर्जरपाद की चेतावनी है वही कुछ अस्थानों पर बूंदा बांदी वहलकी बारिश की संभावना है पितीश कुमार ने शनिवार को हवाई सर्वेक्षन कर अलप वरिष्टी से प्रभावित और अंगाबाद, गया नवादा, शेखपूरा, जमुई और नालंदा, जिले के बिभिन प्रकंडों का हवाई सर्वेक्षन कर इस्तिती का जाय जा लिया इस दोरान मुख्यमंत्री के ने अधिकारियों का वश्चक दिश्वा निर्देश भी दिये, सर्वेक्षन के दोरान मुख्यमंत्री ने अधिकारियों को निर्देश या कि अलप वर्सापात के कारण उतपर्ण इस्तिती पर पूरी नजर रखे डीजल अनुदान योजना के तहट किसानों को सिचाई है तू डीजल अनुदान के रूप में सहायता दी जा रही है सभी जरुरत मन्द किसानों को तेजी से इसका लाब दिलाया जाए ताकि उन्हें रहात मिल सके किसानों को 16 घंटे निर्वाद जिला विजली आपूर्ति की तेजप्रताप यादो ने कोकुनट पार्क से हटाया अटल का नाम नितीश्यव के बाजपेई प्रेम पर बीजेपी ने उठाया सवाल बिहार में सुमवार की सुबह सुबह नया राजनीतिक बवाल शिरू हो गया है जिसके सूतर धार बने है आरजेडी नेता और परियावरन मंत्री तेजप्रताप यादो नव पतना में पूर्व पीम अटल बिहारी बाजपेई के नाम पर रखे गए अटल पार्क का नाम बद कर दिया गया तेजप्रताप यादो के हाथों वापस इसका नाम कोकोनट पार्क करने के लिए सुमवार को वन विभाग ने लोकापर्ण कारेक्रम आयो जित किया है पार्के से अटल नाम हटाने पर बीजेपी ने तीखी प्रक्रिया दिया और का है कि मुख्यमंदरी इंती इश्कुमार का बाजपे प्रेम दिखावा है गारी का साइज देखकर ट्रैफिक चलान कटेगी पुलिस बाइक वाला एक हचार देगा तो कार वाला तीन हजार वरेगा बिहार में गारी चलाने समय अगर ट्रैफिक नियमों का पालन नहीं किया तो ये गलती आपकी जेव पर भारी पर सकती है ट्रैफिक पुलिस ने जब नया फाइन चार्ज जारी किया जिसके मताबिक गारी के साइज के हिसाब से जुर्माना परेगा मतलब ये कि बड़ी गारी तो बड़ा जुर्माना छोटी गारी तो कम से कम एक हजार जुर्माना अभी तक नियमों का जुर्माना राशी इस प्रकार है, दो पहिया, एक हजार, तीन पहिया, दो हजार, चार पहिया, तीन हजार, मध्यम वाहन, चार हजार, भारी वाहन, पाच हजार, स्टॉप साइन के उलंगन पर जुर्माना राशी इस प्रकार है, दो पहिया, वाहन, एक हजार, तीन पहिया, दो हजार चार पहिया, तीन हजार मध्यम वाहन, चार हजार भारी वाहन, पाच हजार राशनकाड धारकों के लिए अंतिम मौका 30 सितंबर तक करा ले ये काम वरना नहीं मिलेगा सरकारी आनाज सरकारी आनाज उठाने वाले उपभोकताओं को अपने राशनकाड बचाने के लिए एक और मौका दिया गया है 30 सितंबर तक आधार सिडिंग कराने को कहा गया है, इस अवधी तक आधार सिडिंग नहीं होने पर राशनकाड को बंद कर दिया जाएगा नालंदा जिले में 25,18,770 उपभोकता है, इनमें 20,97,825 उपभोकताओं ने अपने राशनकाड को अधार सिडिंग कराया है, अभी भी 4,20,945 उपभोकताओं ने अपने राशनकाड को अधार सिडिंग नहीं कराया है 30 सितंबर तक आधार सीडिंग नहीं कराने वाले उपभोगताओं को फरजी मान कर राशन कार्ड को डिलीट कर दिया जाएगा इसके बाद सरकारियान आज मिलना बंद हो जाएगा जिलापूर्ती कारयाले ने सभी MO को आदेश दिया है अभियान चलाकर राशन कार्ड धारी उपभोगताओं का आधार सीडिंग कराए राशन कार्ड में जितने उपभोगताओं है सभी का आधार नंबर देना होगा चाहे छोटे हो यह बच्चे का नाम क्यों न हो राशन कार्ड को डिलीट करने से बचाने के संबंधी डीलर या प्रकंडापूर्ती शाखा में आवेदन के साथ आधार नमबर दे सकते हैं इसके बाद डिजिटल साइट पर आधार नमबर अटेच हो जाएगा दिसंबर में खोल दिया जाएगा नवादा का ककोलत जड़ना बिहार का कश्मीर कहा जाने वाला ककोलत के फैन के लिए अच्छी ख़बर है महीने से बंद ककोलत जलप्रापात इस वर्स दिसंबर से सैलानियों के लिए खोल दिया जाएगा इसके जिनो द्वार के लिए सरकार ने 14 करोर 95 लाग की राशी श्विकृत की है जिससे नेचर सफारी वजूर सफारी की तरज़ पर प्रकृती वपर्यावरन को नुकसान पहुचाने वाले बिना प्रदूशन मुक्त वातावरन में सौंदाईरी करन का कार्य प्रगति पर है जिनी के निर्यात पर प्रतिबंध लगाना और दालों तथा तिलहनों के आयात की अनुमती देना शामिल है सरकार की उमीद जताई है कि बाजार में नई फसलों के आने के साथ ही अगले महीने से सबजियों की कीमतों में कमी होगी वित्मंत्राले के वरिश्ट अदिकारी ने कहा कि सरकार ने महंगाई से बचाने के लिए कदम उठाए है और दूसरों की तुलना में हम काफी बहतर इस्तिती में है टमाटर की कीमतों को कम करने के लिए जरूरी उपाय किये गए हैं और इसका असर दिखने लगा है कई राज्यों में दाम सो रुपे प्रती कीलों से नीचे आ गया है वही प्याज के दाम पर काबू रखने के लिए भी प्रयाज किये जा रहे हैं कीमतों को नीचे रखने के लिए लचीली व्यपार नीती अपनाई गई है सोड़ उर्जा से रोशन होगी पटना के सरकारी भवन कोईले से उत्पादन होने वाली बिजली की खपत को कम करने और हरीत उर्जा को बढ़ावा देने पर जोर दिया जा रहा है इसके तहत पटनाजिले में अगले तीन महीने में 1300 सरकारी भवनों को सौर उर्जा से रोशन करने की योजना है ब्रेडा तैयारी शुरू कर दी गई है इसमें 40 किलो वाट लोड से उपर 300 भवनों में सोलन पैनल लगाए जाएगा 1000 भवनों में 40 किलो वाट से कम के पैनल लगेंगे 1300 भवनों को सोलर पैनल से लैस करने पर 65 मेगावाट उतपादन करने का लक्ष रखा गया है ब्यहार में जाती ये जन गणना पर फिलहाल रोक लगाने से सुप्रीम कोट का इंकार अगली सुनवाई 28 को ब्यहार में जाती गणना पर रोक लगाने की मांग को लेकर सुप्रीम कोट में सुनवाई हुई शीर्स अदालत ने कहा कि याचिका करता जब तक ये साबित नहीं कर देते कि जाती गणना कराना गलत है तब तक बिहार सरकार के सर्वे कराने के फैसले पर रोक नहीं लगाए जाएगी बिहार सरकार की और से पेश वरिष्ट वकील श्याम दिवान ने पटना हाई कोट के आदेश पर किसी तरह की रोक नहीं लगने की मांग की सबी पक्षों की दलील सुनने के बाद पीठ ने कहा कि मामले की अगली सुनवाई 28 अगस्ट को होंगी गरतलब है कि पिछले सुनवाई के दौरान पीठ ने कहा कि जाती गण सर्वे कराने से क्या नुकसान है साथी बिहार सरकार ने आदालत के समक्ष कहा था कि वो व्यक्तिगर डाटा जारी नहीं करेगी और सिर्फ सामुहिक डाटा ही जारी किया जाएगा बिहार में किसलाख कामगारों को बिजली अनुदान मिलेगा दिल्ली और पंजाब समेत देश के कुछ राज्यों में उपभोगताओ को निश्चित यूनिट तक मुफ्त बिजली मुहया कराय जा रहा है इधर बिहार में भवन निर्मान से जुरे सभी निबंधित कामगारों को बिजली खपत पर अनुदान देने की कवाय चल रही है राज्य में भवन निर्मान से जुरे कामगारों में राज्य मिस्तिरी, हलपर, मजदूर, इलेक्ट्रीशियन, प्लंबर, बढ़ई, आदी का निबंधन किया जाता है इसके लिए बिहार भवन एवं सनिमार्न कर्मकार कलियान बोड बना हुआ है बीते दिनों श्रम संसादन विभाग सूरेंदर राम की अध्यक्षता में बोड की उचस्थर ये बैठक हुई इसमें तै हुआ कि भवन निर्मान के निबंधित कामगारों को बिजली अनुदान दिया जाए अनुदान के रूप में कितनी राशी दी जाएगी इस पर विमर्ष चल रहा है ये जरूर तै हुआ है कि उतनी राशी दी जाए जो उनके लिए उपियुक्त सावित हो कामगारों को अभी पोशाक राशी के तौर पर पच्चिस सौ और चिकिस्सा सहाईता मद में सालाना तीन हजार रुपे दिये जाते हैं इसमें कमी विधी संब्व है जवाहर नवोदे विद्याले में कक्षाचव में प्रवेश की तिथी 25 अगस तक बढ़ी जवाहर नवोदे विद्याले में कक्षाचव में दाखिले के लिए ली जाने वाली JNVRST परिक्षा 2024 के लिए ओनलाइन फॉर्म भढ़ने किती थी 17 अगस को बढ़ा कर 25 अगस 2030 कर दिया गया है ऐसे में जो अभियारती कक्षा 6 के लिए परिक्षा हेत्यु आवेदन करने में एक्षुक है वो 25 अगस 2030 तक अपना आवेदन फॉर्म भढ़ सकते हैं पशुपती पारस पर गरम हो गए चिराग पासवान हाजिपूर सीट पर अब तक का सबसे बड़ा खुलासा लोगजन शक्ति पार्टी रामिलास पासवान के राश्टी अध्यक चिराग पासवान ने हाजिपूर सीट को लेकर बड़ा खुलासा किया है वो ना सिर्फ अपने चाचा पशुपती कुमार पारस पर घरम हुए बलकि बता दिया कि इस सीट पर किस का हक है इस दावे का उन्होंने कारण भी बताया और पशुपती पारस को दो टूक में जवाब दे दिया इस सीट को लेकर चुराग पासवान अब तक सबसे बड़ा बयान और दावा माना जा रहा है जिसके बाद सियासी गल्यारों में चर्चा तेज है शुकरवार को एक प्रेस कॉन्फरेंस के दौरान चुराग ने जमकर हमला बोला है चुराग पासवान ने कहा कि ये गड़वन्धन की बात है और गड़वन्धन में उप्त वक्त ये गलत द्रिश्टी में दिखता है जब दोस्त घटक दल एक सीट को लेकर जनता के बीच में खीचतान करते हैं परशुपति पारस पर तंज कस्ते हुए कहा कि अगर गड़वन्धन से आपको ग्रीन सिगनल मिल जाए तो आप दावा कर सकते हैं कि हम दावा इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हम गड़वन्धन में जाने के पहले तमाम अपनी चिंताओं पर चर्चक कर चुके हैं अगर आज हम हाज़िपूर सीट को लेकर दावा की बात करते हैं तो गड़वन्धन में हमको यह अधिकार मिला है कि हम यह बात बोले बिहार सरकार ने जारी कि यह रोजगार के आगरे चोवर्सों में 2017-18 में मिला 26 प्रतीशत निबंधित युवाव को रोजगार शमसंसादन विभा के पोर्टल पर हर वर्स राजी के हजारों बेरोजगार रोजगार के लिए निबंधन कराने वाले युवाव की संक्या बढ़ गई है नेशनल कैरियर सर्विस पोर्टल के आखरों के मताबिक पिछले चोवर्सों में निबंधित बेरोजगारों में सबसे आधिक 2017-18 में 26 प्रतीशत युवाव को रोजगार मिला है बाकी रोजगार के लिए राजिया दूसरे राजियों में चले गया है साथी 2018-19 में 18 प्रतीशत 2019-20 में 14 प्रतीशत 2020-21 में 9.7 प्रतीशत 2021-22 में 6.9 प्रतीशत 2022-23 में 23.1 प्रतीशत बेरोजगारों को रोजगार मिला है 2023-24 में अब तक 26,843 बेरोजगारों को रोजगार मिला है